रज़वी किताब घर, पेज नंबर 116 मुकाशफ़तुल क़ुलूब लाया करते थे, मगर उस दिन जवाल के वक्त तशरीफ़ लाए। मैंने अपने वालिद अबू बकर रजी अल्लाह रजी अल्लाह अन्हु से जाकर कहा, अब्बा जान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज खिलाफ मामूल चेहरे पर कपड़ा लपेटे तशरीफ़ लाए हैं। हज़रत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, खुदा की कसम, हुजूर किसी अहम काम के लिए इस वक्त तशरीफ़ लाए हैं। हज़रत आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हुजूर इजाज़त लेकर अंदर तशरीफ़ लाएँ। हज़रत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने आपके लिए चारपाई खाली कर दी। जब हुजूर तशरीफ़ फरमा हो गए तो आपने फरमाया, इन दोनों को बाहर भेज दिया जाए। सिद्दीक़ अकबर रजी अल्लाह अन्हु ने अर्ज़ की, हुजूर, यह आयशा और अस्मा आप ही का घराना है। एक रिवायत यह है कि उन्होंने कहा, हुजूर मुतमईन रहें, यह मेरी बेटियाँ हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे रब्बे जुल जलाल ने हिजरत की इजाज़त दी है और तुम मेरे साथ रहोगे। आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं, अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु यह बात सुनते ही सुनते ही शिद्दत जज्बात से रो पड़े और अर्ज़ की, हुजूर मेरी इन सवारियों में से एक सवारी पसंद फरमा लीजिए। आपने फरमाया, मैं कीमत देकर लूँगा। एक रिवायत में है, आपने फरमाया, चाहो तो एक मेरे हाथ बेच दो। आपने कीमत देकर इसे इसे इसलिए इसलिए सवारी हासिल की ताकि आपको हिजरत की मुकम्मल फजीलत हासिल हो जाए और जान व माल की कुर्बानी से इसकी शुरुआत हो। हज़रत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, हमने जल्दी जल्दी सफ़र का सामान दुरुस्त किया। एक रिवायत है, हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिद्दीक़ अकबर रजी अल्लाह अन्हु के लिए बेहतरीन सामान सफ़र बांधा और उसे एक थैले में डाला। सफ़र हिजरत में ज़्यादा राह सफ़र खर्च। वाकिदी की रिवायत है कि रास्ते के खर्च के लिए एक भुनी हुई बकरी थी। हज़रत अस्मा ने अपनी कमर का पटका फाड़ा और उससे थैलों का मुँह बाँध दिया। इसीलिए हज़रत अस्मा को ज़ातुन्निताक़ैन कहते हैं। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने तीन रातें गार सौर में गुजारी। उस गार में जो में चूँकि सौर बिन अब्दे मनात आकर ठहरा था, इसीलिए उसे गारे सौर कहा जाता है। रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु रात के वक्त मकान की पिछली खिड़की से निकल कर गार की तरफ रवाना हुए थे। रास्ता में अबू जहल आ रहा था, मगर अल्लाह ने उसे अंधा कर दिया और आप।